अकाडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, अकाडमिक फ्लेक्सिबिलिटी, मुल्टि डिस्टिप्लिनरी, डिस्ट्रिबूटिट टीचिंग लेर्निंग, एंड मुल्टिपल एंट्री एंड मुल्टिपल एक्जिट किस सिध्धान्तों पर आधारत क्रेडिट को डिजिटल से संकलिद और ट्रांसफर करने की एक विवस्ता है, जिसके लिए UGC दबारा रेगुलेशन्स जारी किये गए हैं, ये एक डिजिटल बैंक की तरह काम करेगा, जिसमें छात्र अकैडमिक अकाउंट खोलेंगे, जिसमें उनके दबारा अरजित क्रेडिट्स जमा किये जाएंगे, छात्र अपने खाते में जमा क्रेडिट का उपयोग डिगरी लेने में कर पाएंगे, UGC दवारा मल्टिपल एंट्री एन मल्टिपल एग्जिट के लिए भी दिशानर देश जारी किये गए हैं। नई सिख्षा नीती का उद्देश चात्रों के समग्र विकास को सुनिश्चित करना है। AICTE ने 11 छेत्रिये भाशाओं में अनवाद के लिए Artificial Intelligence Based Software डवलप किया है। सिख्षा को सभी की पहुँच में लाने के लिए इस सौफ्ट्वेर के माध्यम से छेत्रिये भाशाओं में पाठिक्रम तयार किये गए हैं। Internationalization of Higher Education भारतिये और विदेशी उच्छे शिक्षन संस्थानों के बीच परसपर सहयोग बढ़ी। इसके लिए UGC ने Credit Transfer के साथ उच्छे शिक्षन संस्थानों के बीच ट्विनिंग व्यवस्था के लिए दिशानिर्देश तयार किये हैं। इससे जहां हमारे छात्रों को ग्लोगल स्थर की शिक्षा का लाभ मिलेगा, वहीं विदेशी छात्रों के आनी से विश्व पतल पर हमारी संस्थाओं की साख बढ़ेगी। NDR National Digital Education Architecture Digital First की सोच पर आधारित शिक्षा का सबसे बड़ा डिजिटल इंफरस्ट्रक्चर होगा। ये एक ऐसा डिजिटल इंफरस्ट्रक्चर है जहां टीचिंग लर्निंग, प्लैनिंग और गवर्नेंस को एक साथ जोड़ा जाएगा। जिसका लाब देश के हर स्कूल से लेकर कॉलेज के विद्यार थी, शिक्षक समुदाय और अभिभावक ले सकेंगे। डिजिटल भारत में शिक्षा पर सबका समान अधिकार हो, इस दिशा में क्रांतिकारी प्रयास है एंडियर। स्कूल शिक्षा विभाग पथा आईटी मंत्राले द्वारा तयार किया गया नैशनल डिजिटल एजुकेशन आकिटेक्ट्चर। शिक्षा के विभिन आयामों में टेक्नोलोजी के इस्तमाल के लिए एक राष्ट्रिय मंच का निर्मान है। NETF प्रशासन, शिक्षन, मुल्यांकन, नियोजन आदी आयामों में टेक्नोलोजी के उपयोग पर केंद्रिय एवं राज्य सरकार को परामर्ष्ट देगा। NETF, शिक्षा के क्षेत्र में Artificial Intelligence, Machine Learning, Blockchain Technology और अन्प्रकार के Software दोरा KG से PG तक शिक्षन और सीखने के तरीके में रचनात्मक बदलाव लाएगा ताकि देश 21 सदी में World Education Leader के रूप में छलांग लगा सके।